नमस्कार दोस्तों, चंपारण की पावन धरती से पारा CHAMPARAN WALA यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। जैसे डेली आपको reasoning का एक सेट मिल रहा है जो BPSC शिक्षक भर्ती 2.0 से संबंधित है, उसी से रिलेटेड आज अगले सेट की ओर हम मूव करेंगे। तो बिना देरी के Questions को सीधे देखते हैं कि जो सवाल आपके एग्जाम में पूछे गए थे वैसे ही सवाल डेली आपके हर सेट में देखने को मिल रहा है। 10 Question का सेट होता है, क्योंकि आपके Question जब आएंगे 8 से 10 Question ही आएंगे। तो जिस जिस टॉपिक को बीपीएससी ने चुना था अपने एग्जाम में पूछने के लिए, उसी टॉपिक से रिलेटेड सारे सवाल को मैं लेके आपके सामने रोज आता हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला सवाल हम देखेंगे कि पहला सवाल हमारा किस टॉपिक से है। काउंटिंग ऑफ फिगर से हमारे Questions पूछे गए थे, इसलिए काउंटिंग ऑफ फिगर के Questions को मैं आपके सामने लेके आया हूं। इस Question में आपसे पूछा गया कि दी गई आकृति में कितने त्रिभुज होते हैं। तो भैया जब भी ऐसा सवाल आता है तो एक कंसेप्ट बता रहा हूं, पहले कंसेप्ट पर ध्यान दीजिए। अगर ये Question ऐसा होता और आपसे पूछा जाता कि इसमें त्रिभुज कितना होता है, तो उसका सिंपल सा कंसेप्ट होता है 1 2 3, जितने इसमें बॉक्स बनते हैं उस बॉक्स को लिख देते हैं और आपस में जोड़ के इसका मान निकाल देते हैं 6। तो इसमें कुछ नहीं हुआ है, सेम प्रोसेस है, बस एक लाइन यहाँ ऐसे हो गया। तो कुछ नहीं करना है आपको। आपको क्या काम करना है कि ऊपर वाली इस वाले बेस पर, इस आधार पर कितना त्रिभुज बना इसको गिन लेना है। तो जैसा अप्रोच आपने यहाँ लगाया था इसी अप्रोच का इस्तेमाल आपको यहाँ भी करना है। कितने आपके बॉक्स बने हैं जी? 4। और इसका जोड़ कितना होगा? तो आप कहेंगे सर इसका जोड़ होगा 10। और जितना आपको आधार मिले, जितना आपको लाइन मिलता है, ये दोनों आधार है, बेस है, जितना आधार उससे सीधे गुना कर दीजिए, आंसर आपका आ जाएगा 20। यानी आपका Question का आंसर क्या होगा? 20 होगा। अगर ये 3 पार्ट में होता, मान लीजिए एक और पार्ट यहाँ दिया होता, तो हम क्या करते, इस गुना को 10 गुने 3 कर देते, लेकिन 3 पार्ट नहीं दिया है, 2 ही पार्ट दिया है, इसलिए इसका आंसर 10 गुने 2 क्या हो जाएगा? 20 हो जाएगा। तो टोटल इस आकृति में त्रिभुजों की संख्या कितनी है? तो आप कहेंगे 20। अगले सवाल की ओर मूव करते हैं, देखते हैं अगला सवाल किससे संबंधित है। अगला सवाल ये वही सवाल है जो BPSC शिक्षक भर्ती में आपसे पूछा गया था। ये सवाल है कि इसमें आपसे पूछा जा रहा है कितने वर्ग है, इस टॉपिक में वर्ग कितने हैं। थोड़ी सी आपकी जो आकृति है थोड़ी टेढ़ी हो गई है, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता। ये सेम फिगर आपके एग्जाम में यानी 1 टू 5 का जो एग्जाम हुआ था पिछली बार शिक्षक भर्ती में पूछा गया था। पूछा गया वर्ग, तो करना क्या है, वर्ग का कंसेप्ट क्या है कि जब भी बॉक्स की संख्या बराबर होती बराबर होती है, यानी जब इधर भी बॉक्स बराबर हो जाए और इधर भी बॉक्स बराबर हो जाए तो ये आसान हो जाता है। आसान कैसे हो जाता है, जितने बॉक्स बराबर होंगे उनका स्क्वायर करके आपस में जोड़ देना है, वही आपका जवाब हो जाता है। ये सेम सवाल आपके एग्जाम में पूछा गया था। 1, 4, 9 और 16, आपका आंसर हो जाएगा 30। क्लियर है? जिन लोगों ने भी 1 टू 5 का एग्जाम पिछली बार दिया होगा वो निश्चित तौर पर देख के पहचान जाएंगे कि सवाल आपके एग्जाम में पूछा गया था, वर्गों की संख्या कितनी होगी। अगर बॉक्सेस बराबर है तो सीधे स्क्वायर करके जोड़ दीजिए, जितने बॉक्स है 4 बॉक्स, अगर 5 बराबर होते 5 स्क्वायर करके जोड़ते, 6 बराबर होता 6 स्क्वायर करके जोड़ते, 4 बराबर है 4 का स्क्वायर करके जोड़ दीजिए, डायरेक्ट आपका आंसर आ जाएगा 30। क्लियर है? तो आपने देखा कि दो सवाल मैंने काउंटिंग ऑफ फिगर से उठाए, क्योंकि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके एग्जाम में पूछा गया है।
अगला सवाल अगला सवाल मैथमेटिकल ऑपरेशन से लिया गया है। मैथमेटिकल ऑपरेशन के सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसको ध्यान से देखिए क्या करना है। यहाँ आपको भरना है, फिर यहाँ खाली स्थान दिया गया है, फिर यहाँ खाली स्थान दिया गया है, फिर यहाँ खाली स्थान दिया गया है और फिर यहाँ खाली स्थान दिया गया है। इसका मतलब कि 100, 25, 35, 15, 5 और 180। और आपसे सवाल पूछा जा रहा है कि जो आपके ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से किस ऑप्शन को उठा के यहाँ रखा जाए कि आपका मान क्या हो जाए, बराबर हो जाए। और जो ए जीरो जीरो कह रहे हैं, ये जो बराबर की वैल्यू दी गई है ये सबसे लास्ट में दी गई है। इसका मतलब इस इक्वेशन का जो कैलकुलेशन आपके पास आएगा उसका मान किसके बराबर होना चाहिए, तो आप कहेंगे सर 180 के बराबर होना चाहिए। तो कहने का मतलब है कि इसमें से किस सेट को उठा के इस बॉक्स में डाला जाए, यानी जो भी आपके साइन दिख रहे हैं, आपके जो भी यहाँ प्लस माइनस गुना भाग दिख रहा है, उसमें से किस ऑप्शन को उठा के डाला जाएगा ताकि कैलकुलेशन करने पर आपका मान 180 के बराबर हो जाए। ये काम आपको करना है। तो देखिए यहाँ थोड़ा सा कंसेप्ट काम करता है, अगर आप ऑप्शन से चेक करना चाहते हैं तब भी कर सकते हैं, लेकिन उसमें समय थोड़ा ज्यादा लग जाएगा। समय को बचाने के लिए आपको क्या करना चाहिए, इस चीज को ध्यान दीजिए। यहाँ कंसेप्ट सबसे पहला आपका फोकस होना चाहिए भागा पर और दूसरा आपका फोकस होना चाहिए गुना पर। यही चीज आपको इक्वेशन को सॉल्व करने में आपकी हेल्प करता है। जैसे ऑप्शन नंबर ए में मैं अगर फोकस करूं तो डिवाइड जो है तीसरे स्थान पर है, एक दो तीन। इसका मतलब अगर डिवाइड तीसरे स्थान पर है तो डिवाइड के जस्ट बगल में क्या है, गुना है। तो अगर डिवाइड हम यहाँ रखते हैं तो हमें करना होगा पैंतीस भागा पंद्रह और गुना क्या है पांच। अगर हम काटेंगे तो क्या ये कटेगा मेरे दोस्त, ध्यान से देखिए, तो मैं फिर से दिखा देता हूँ लॉजिक क्या है, लॉजिक समझिए। अगर हम यहाँ डिवाइड रखते हैं और यहाँ गुना रखते हैं ऑप्शन नंबर ए के अकॉर्डिंग, तो पैंतीस भागा पंद्रह गुने पांच करना होगा। अगर ये काटेंगे तो पांच तीन पंद्रह, क्या तीन से पैंतीस कटेगा? नहीं कटेगा। आपको जो मान लाना है एक सौ अस्सी पूर्ण मान है, यानी पूर्णांक में नहीं है, बट्टा में नहीं है, कुछ भी नहीं है, पॉइंट में नहीं है। इसका मतलब जो मान आएगा वो मान परफेक्ट मान आना चाहिए। आपको किसमें नहीं आना चाहिए जी, पॉइंट में, पूर्णांक में नहीं आना चाहिए। इसका मान पूर्णांक में चला जाएगा क्योंकि पैंतीस जब तीन से नहीं कटेगा तो निश्चित तौर से वो क्या होगा, पॉइंट में आएगा। तो ऑप्शन नंबर ए तो कभी हो ही नहीं सकता। बात समझ में आई हो? अच्छा, सेकंड नंबर ऑप्शन क्या कह रहा है जी? सेकंड नंबर ऑप्शन जो कह रहा है वो 100 को 25 से गुना करने के लिए कह रहा है, क्योंकि पहले ही साइन में क्या दिया है, गुना। अगर आप 100 को 25 से गुना कीजिएगा तो मेरे दोस्त 2500 आ जाएगा, और जब 2500 आ जाएगा तो क्या 180 के पास पहुंच पाइएगा? नहीं पहुंच पाइएगा, बहुत ही बड़ा मान हो जाएगा। तो लॉजिक कहता है कि ये वाला ऑप्शन किसी कीमत पर नहीं हो सकता। थर्ड ऑप्शन का लॉजिक क्या है? थर्ड ऑप्शन का लॉजिक है कि गुना और भागा फिर वही है। यहाँ देखिए, यहाँ गुना दिया है और सॉरी हाँ यहाँ भागा दिया है। तो क्या ये लॉजिक आपके काम आ जाएगा? क्रॉस चेक कर सकते हैं। पैंतीस गुने पंद्रह करेंगे तो हमारा मान जो है पैंतीस गुने पंद्रह नहीं करेंगे, हम पैंतीस गुने तीन करेंगे, क्योंकि पंद्रह भागा पांच करिएगा तो तीन आएगा और पैंतीस गुने तीन करके यानी ये मान इसके आसपास जा सकता है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन ऑप्शन नंबर डी को क्यों काटेंगे हम जी? ऑप्शन नंबर सी को हम रिजर्व रखते हैं कुछ देर के लिए। ऑप्शन नंबर डी क्या कह रहा है? ये कह रहा है फिर से यहाँ भाग और यहाँ गुना। अभी आपने कुछ देर पहले चेक किया था कि भाग और गुना था तो ये पॉइंट में आंसर आ रहा था, इसका मतलब गलत हो जाएगा। इसका मतलब आंख बंद करके आप आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर सी। ये लॉजिक है, बिना लॉजिक का सवाल एग्जाम में नहीं आता। मैं क्रॉस चेक करके दिखा देता हूँ कि क्या इसका मान आ रहा है या नहीं आ रहा है। आइए देखा जाए, सौ माइनस पच्चीस प्लस पैंतीस गुने सीधे लिखेंगे तीन, तो पैंतीस गुने तीन का सीधे निकाल दो, एक सौ पांच आता है, इसका मान आ जाएगा एक सौ पांच। तो जब एक सौ, सौ को एक सौ पांच में जोड़िएगा तो दो सौ पांच आएगा और दो सौ पांच में से पच्चीस घटाइएगा तो सीधे आ जाएगा एक सौ अस्सी। यही आपकी वैल्यू क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी। इसका मतलब कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल क्या है, सही जवाब है। आसान सवाल होगा, थोड़ा सा लॉजिक ढूंढिएगा, हर सवाल बिना लॉजिक का नहीं पूछा जाता, तो इसलिए जो भी सवाल आपके एग्जाम में आएंगे बिना लॉजिक का नहीं आएगा। चलिए अगला Question, अगला Question है पासा से संबंधित है, डाइस से संबंधित है। सवाल आपके आसान है और एग्जाम में जब आएंगे तो आसान सवाल ही आएंगे, ज्यादा टफ नहीं आता। अगर आप गलती नहीं करेंगे खुद से तो गलती नहीं होगी। यहाँ लॉजिक काम करता है कि जब एक पासे की दो स्थितियां दी जाती हैं और दोनों में एक नंबर समान होता है, इसमें कितने तरह के सवाल बनते हैं जी? तीन तरह के। एक होता है वन कॉमन, यानी दोनों में एक आपका क्या होगा, नंबर रंग कुछ भी कॉमन होगा। एक बनता है जिसमें दो दो कॉमन होते हैं और एक बनता है जिसमें कोई भी कॉमन नहीं होता। ये जो सवाल है इसमें कोई एक अंक क्या है, कॉमन है, एक एक कॉमन है, तो आप एक से क्लॉकवाइज चलिए या मन करे तो एंटी क्लॉकवाइज चलिए, लेकिन दोनों को सेम फॉर्मेट में लेके जाना होगा। जब आप पहली स्थिति में एक से क्लॉकवाइज चले तो एक आया, दो आया, उसके बाद छह आया, ऐसे। फिर इससे चले तो एक के बाद तीन आया और तीन के बाद पांच आया। जो जिसके सामने होता है वही उसका अपोजिट हो जाता है। छह के सामने पांच, दो के सामने तीन, एक के सामने क्या बच गया, तो एक से छह तक अंक में क्या बच गया, चार। तो यही आपका क्या हो जाएगा। लेकिन सवाल आपसे पूछा क्या है, सवाल ध्यान दीजिए, उस संख्या का चयन करें जो चार वाले फलक के ठीक विपरीत फलक पर होगा। तो चार के विपरीत फलक पर एक दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, तो चार के विपरीत फलक पर क्या होगा, तो आप कहेंगे एक होगा। क्लियर है? अगला सवाल, अगला सवाल है, ये सवाल आपका वेन डायग्राम से रिलेटेड है और अच्छा सवाल है, एग्जाम में आपके बन सकता है, ध्यान रखिएगा। कुछ ऐसे पॉइंट भी हैं जिसको मैंने अलग से उठाया है ताकि अगर एग्जाम में कुछ Question घुमा दिया जाए उसमें आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये सवाल कह रहा है कि वृत्त एक किताबों को, वृत्त एक किताबों को, यानी ये जो वृत्त है ये किताबों को इंडिकेट करता है।
ये हिंट दिया है। वृत्त बी पेन को इंडिकेट करता है, यानी पेन को इंडिकेट करता है, और सी जो है पेंसिल को इंडिकेट करता है। अब सवाल आपसे क्या पूछा जाए, ध्यान से समझिए। कह रहा है कौन सा अंक किताबों पेंसिलों को दर्शाता है, यानी कौन सा ऐसा अंक है जो किताब और पेंसिल दोनों को दर्शाएगा। अगर हम बात तेईस की करें तो तेईस पेन और किताब को दर्शा रहा है, पेंसिल तो उसमें है ही नहीं, तो ये हो ही नहीं सकता। अगर हम पांच की बात करें तो पांच जो है पेंसिल और पेन को दर्शाता है, किताब उसमें नहीं, ये भी नहीं हो सकता। चार जो है वो तीनों को दर्शा रहा है, हमें तीनों से मतलब ही नहीं है, हमें मतलब है किताब और पेंसिल। तो कौन सा अंक बचा जी? सोलह। सोलह ऐसा अंक है जो किताब और पेंसिल दोनों को दर्शा रहा है, इसका मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा? सोलह हो जाएगा। ऐसे ही सवाल आपको देखने को मिल रहे हैं डेली, तो सवाल को थोड़ा देखते रहिए, दोबारा भी देखिए ताकि समझ में आए। चलिए अगला सवाल आपके <clears throat> सेट में है। यहाँ आपको बताना है कि नौ और नौ और बहत्तर में रिलेशन कैसा होगा, ये आपको पता करना है। तो चलिए नौ और बहत्तर में रिलेशन, नौ चौंतीस में रिलेशन कैसे पता चलेगा, कैसे हम इस चीज को डिफाइन करें। सबसे पहले तो ये समझना जरूरी है कि हम फॉर्मेट को ऐसे लेके जाएं या फॉर्मेट को ऐसे लेके जाएं। ये अगर आप नहीं समझेंगे तो फिर आपके पास दिक्कत हो जाएगी। फॉर्मेट को कैसे लेके जाना पहले समझिए। इधर मान बहुत बड़ा है बहत्तर, इधर मान तेईस है। ज्यादातर चांस ये होता है कि इधर मान बड़ा होता है कैलकुलेशन उधर ही होता है। अगर हम नौ से चौंतीस के पास जाएं तो कैसे जा सकते हैं जी? तो आप कहेंगे सर अगर हम नौ को चार गुना करें और माइनस टू करें तो क्या हमारा चौंतीस नहीं आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा। नौ चौका छत्तीस माइनस दो, और फिर चौंतीस को दो गुना करके और प्लस चार करें तो क्या ये फॉर्मेट सही हो जाएगा? बहत्तर हो जाएगा। यानी नौ से चौंतीस जाने के लिए मैंने नौ को चार से गुना किया, नौ चौका छत्तीस माइनस दो चौंतीस, और चौंतीस से बहत्तर जाने के लिए चौंतीस गुने दो गुना किया अड़सठ, अड़सठ प्लस चार क्या होता है बहत्तर। सेम प्रोसेस अगर यहाँ लग रहा है इसका मतलब सही है प्रोसेस। क्या प्रोसेस लगेगा? सात चौका अट्ठाईस माइनस दो छब्बीस आया, सही है। और अगले में क्या करना है, छब्बीस गुने दो प्लस चार, यानी छब्बीस दूनी बावन और चार छप्पन, बिल्कुल आपका फॉर्मेट क्या है, सही है। तो अगला फॉर्मेट इस्तेमाल करने के लिए क्या करना होगा, तेईस गुने चार माइनस दो, तो तेईस दूनी छप्पन, क्या हो जाएगा, चार तीन बारह नौ, बानवे, और बानवे में से दो गया क्या हो जाएगा नब्बे। यानी यहाँ तो पता चल गया कि नब्बे हो रहा है। अब नब्बे से अगला फॉर्मेट क्या कहता था, तो नब्बे से कहता था कि दो गुना करके प्लस चार कर दीजिए, तो नौ नब्बे दूनी एक सौ अस्सी प्लस एक सौ चौरासी आपका क्या हो जाएगा, सही विकल्प हो जाएगा। एक सवाल ऐसा भी आपके एग्जाम में पूछा गया था और बीपीएससी का फेवरेट टॉपिक है जी, ध्यान रखिएगा। अगला सवाल, अगला सवाल आपसे दिया है, ये है सीरीज का, यानी नंबर सीरीज का सवाल है। नंबर सीरीज के सवाल आपको कैसे बनाने हैं आइए सिखाता हूँ।
Seven seven five fifteen eleven fifty five forty nine three four three. अब देखिए जो सवाल है इसमें कुछ लोग क्या हो जाएंगे, मिसगाइड हो जाएंगे। आपका एसएससी का पूछा हुआ सवाल है, मैंने आपको डाला है आपकी प्रैक्टिस के लिए, क्योंकि ऐसे ही सवाल आपके एग्जाम में बनेंगे भी। इसमें कुछ बच्चे कंफ्यूज कैसे हो जाएंगे उसको ध्यान से देखिएगा। जैसे बच्चा देखेगा यहाँ उनचास और तीन सौ तैंतालीस लिखा हुआ है, उसका दिमाग सीधे जाएगा कि फोर्टी नाइन जो होता है वो सात का क्या होता है, स्क्वायर होता है, और तीन सौ तैंतालीस जो होता है वो सात का क्या होता है, क्यूब होता है। तो क्या ये Question स्क्वायर और क्यूब के बेस पे है? बिल्कुल नहीं है। ये Question कुछ अलग तरीके से दिया हुआ है। कैसे दिया हुआ है ध्यान से देखिए। सात से सात लाना है तो सीधा एक ही मतलब है, सात को सात तभी ला सकते हैं आप, गुना एक कर सकते हैं तभी सात आएगा। सात से जब पांच के पास जाएंगे तो माइनस टू कर सकते हैं, पांच से जब पंद्रह के पास जाएंगे तो गुना तीन कर सकते हैं, पंद्रह से ग्यारह के पास जाएंगे तो माइनस चार कर सकते हैं, ग्यारह से पचपन के पास जाएंगे तो प्लस गुना पांच कर सकते हैं, इसके पास जाएंगे तो माइनस छह कर सकते हैं, और इसके पास जाएंगे तो गुना सात कर सकते हैं। यानी नंबर बिल्कुल सही चला, एक दो तीन चार पाँच छह सात, लेकिन साइन जो है बदला है, गुना माइनस गुना माइनस। अगला जो काम होगा वो क्या होगा, तो आप कहेंगे सर माइनस होगा, और कितना माइनस होगा, आठ माइनस होगा। तो कितना घटाएंगे, तेरह में से आठ गया पांच, तीन, यानी आपका आंसर तीन सौ पैंतीस आना चाहिए। जिस भी विकल्प में आपका तीन सौ पैंतीस दिया हुआ है वही आपका क्या होगा, सही आंसर होगा। तो इस तरह के सवाल एसएससी ने बहुत सारे सवाल पूछे हैं पिछले साल एग्जामों में, इसलिए इस Question को ध्यान से देखिएगा, नहीं समझ आए कमेंट कीजिएगा, फिर से चर्चा उस पर मैं कर लूंगा। अगला सवाल, ये भी Series का ही सवाल है और रिपीट Series का सवाल है। कैसे इसको बनाते हैं, बहुत सारा Question मैं इस पे करा चुका हूं, फिर से ध्यान से देखिए। चलिए क्या करना है इसको देखिए। सबसे पहले इसकी गिनती की जाती है कि टोटल इसमें कितने अक्षरों का इस्तेमाल हो सकता है। तो भैया दो दिया है, दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, दो बारह। अगर बारह का इस्तेमाल होगा तो आपका जो फॉर्मेट बनता है वो तीन तीन का फॉर्मेट बनता है। यानी बारह को तोड़ने का तरीका कैसा है, या तो थ्री इंटू फोर टूटेगा या तो फोर इंटू थ्री टूटेगा, जैसे भी टूटे आपको आंसर बनाना है। और सबसे पहले ध्यान देना है कि सबसे पहले वाले स्थान पर क्या इस्तेमाल हुआ है, तो भैया ई का इस्तेमाल हुआ है। तो हमारा चांस ज्यादातर है <clears throat> कि शुरुआत जो ई से हुआ है <coughs> तो हम भी शुरुआत क्या करें, ई से करें। दूसरे स्थान पर भी किसका इस्तेमाल हुआ, ई का, और थर्ड स्थान पर इस्तेमाल हुआ एफ का। इसका मतलब हमारा जो फॉर्मेट चल रहा है E E double E F double E F double E F double E F, क्या क्या भरा आपने, तो आपने भरा है डबल ई, फिर डबल एफ और डबल ई। तो जिस भी ऑप्शन में डबल ई के बाद डबल एफ आए वही आपका आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, सही जवाब होगा। क्लियर है। अगला सवाल, अगला सवाल जो है वो आपके कोडिंग और डिकोडिंग से रिलेटेड है। कैसे Question सॉल्व होते हैं कोडिंग डिकोडिंग के, इस पे चर्चा आपसे पहले भी हुई थी, आज फिर से चर्चा करता हूँ। आपका जो कोड लाया गया है, रेन का कोड लाया गया है, ध्यान से देखिएगा।
रेन का कोड है अट्ठारह, उनतीस और पंद्रह। सन का आपका कोड जो दिया गया है, अच्छा पहले रेन का कोड डिसाइड करते हैं कि रेन का कोड दिया कैसे है, फिर हम सन के बारे में चलेंगे। इसका नंबर अठारह होता है, इसका एक होता है, इसका नौ होता है, इसका चौदह होता है। तो भैया यहाँ अठारह था तो यहाँ अठारह दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। एक है तो यहाँ दो दे दिया है, नौ है तो नौ दे दिया है, चौदह है तो पंद्रह दिया। इसका मतलब पहला लेटर फिक्स है, इसमें सेकंड लेटर में एक जोड़ दिया, फिर तीसरा लेटर क्या है फिक्स है, फिर चौथे में क्या कर दिया एक जोड़ दिया। क्या यही फॉर्मेट नीचे भी इस्तेमाल हुआ है? चलिए चेक करते हैं। पहला वाला फिक्स करना है, एस का नंबर उन्नीस होता है, फिक्स है, बिल्कुल सही बात है। अच्छा यू का नंबर इक्कीस होता है, एक जोड़ के लिख दिया बाईस, और लास्ट जो एन है उसमें भी एक जोड़ दिया, यानी एक फिक्स रह रहा है, दूसरे में एक जोड़ा जा रहा है। तो इस फॉर्मेट का इस्तेमाल करके अगर Question को बनाना हो तो किस सवाल को बनाना है ध्यान से देखिए। तो आपको जो सवाल बनाना है वो बनाना है मून का। तो मून का नियम क्या चलेगा ये आपको पता चल गया है ऊपर से। पहला वाला फिक्स करेंगे, तेरह का तेरह लिख देंगे, पंद्रह है तो सोलह कर देंगे, फिर पंद्रह का पंद्रह ही लिख देंगे, और चौदह है तो पंद्रह कर देंगे। यानी जिस भी ऑप्शन में तेरह सोलह पंद्रह पंद्रह दिया है वही आपका सही जवाब है। तेरह सोलह पंद्रह पंद्रह यही आपका क्या है, सही जवाब है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल जो है ये सवाल आपका क्लासिफिकेशन से है, क्लासिफाइड करना है चीजों को, कैसे करेंगे ध्यान से समझिए। क्लासिफाइड करना है यानी इसमें चार जो ऑप्शन दिए गए हैं, इस ऑप्शन में बताया जाना है कि पांच तेईस ग्यारह एक सौ तेईस नौ इक्यासी और सात इक्यावन में चार में से तीन ऐसे होंगे जिनका फॉर्मेट बिल्कुल सेम होगा, एक ऐसा होगा जिसका फॉर्मेट क्या होगा, बदला हुआ होगा। तो फॉर्मेट चेंज कैसे होता है तो आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा ये जो है वो पांच का स्क्वायर में माइनस टू कर दिया है, ये जो है ग्यारह के स्क्वायर में प्लस टू कर दिया है, ये जो है सात के स्क्वायर में प्लस टू कर दिया है, ये जो है नौ के स्क्वायर में प्लस टू कर दिया है। सब में प्लस टू हुआ है, इसमें माइनस टू हुआ है, इसलिए आपका ये फॉर्मेट क्या है बाकी सबसे अलग है। यही तो आपको पता करना है कि अंकों में कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो बाकी तीनों के नियम से अलग है। क्लासिफिकेशन का मतलब होता है कि जिसको आप आंसर करने जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट वो नहीं है कि आप किसको आंसर कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट ये है कि बाकी जिस तीनों को आप छोड़ रहे हैं उसका किसी ना किसी के ग्रुप एक होना चाहिए। तो वैसे आपको दिख गया कि सबका ग्रुप एक है, स्क्वायर के बाद प्लस टू हुआ है, इसका ग्रुप अलग है क्योंकि स्क्वायर के बाद माइनस टू हुआ है, इसलिए आपके Question में अलग है। चलिए तो सेट पांच से मैंने आपको दस Question दिखाए अलग अलग तरह के। इसी प्रकार के छह भी ले, आपका सेट छह भी आएगा, सेट सात भी आएगा। जब तक आपका एग्जाम नहीं होता जाता है आपके Question डेली आपको हर तरह के सवाल आपको मिलते जाएंगे। तो जुड़े रहिए पारा CHAMPARAN WALA के साथ और देखते रहिए ऐसे मजेदार Question, मजेदार ट्रिक। चलिए।